मोवी की सुरुवात में हम डॉक्टर स्ट्रेंज को एक खतरनाक क्रियेचर से लड़ते हुए देखते हैं उसके साथ एक लड़की भी होती है और उसी को वो उस मॉंस्टर से बचाने की कोसिस कर रहा होता है पर उस मॉंस्टर के आगे स्ट्रेंज की पावर कमजूर पढ़ र के लिए उसकी कुर्बानी देनी होगी पर तभी वो मॉंस्टर स्ट्रेंज को पकड़ कर उपर उठा देता है और उसे मार कर वही नीचे पटक देता है उसके बाद वो मॉंस्टर उस लड़की को पकड़ कर उसके पावर को छीनने लगता है पर उस लड़की की पावर के व वहाँ वो क्रिष्टीन से कहता है कि वो sorry feel कर रहा है क्योंकि उसने उसकी care नहीं की पर वो इस बात से खुस है कि उसे वो मिल गया जिसके साथ वो खुसी से रह सकती है। तबी बाहर सहर में किसी का हमला होता है और अश्ट्रेंज सहर को बचाने के लिए जाता है। वहाँ एक बड़ा सा ऑक्टोपस एक बस को उठाय हुए था जिसमें एक लड़की थी अश्ट्रेंज उस लड़की को उस बस से बाहर निकालता है और उस ऑक्टोपस से लड़ने लगता है। टैंटिकल्स में जकर लेता है और दुबारा उस लड़की के पीछे जाता है पर अश्ट्रेंज का कोट उसे इस बार उस से बचा लेता है और तब तक अश्ट्रेंज भी वापस आ जाता है और वंग को उससे छुडाता है वो दोनों मिलकर अब उसका मुकाबला करने लगत हैं पर वो दोनों उसके आगे कमजोर पाड़ रहे थे इस बार उसने अश्ट्रेंज को अपने टैंटिकल्स में जकर लिया था जिसकी वज़े से वो कुछ नहीं कर पा रहा था तब ये अश्ट्रेंज का कोट उड़ता हूँ आता है और अक्टोपस की आँख को ढख लेता है अश्ट्रेंज तुरंत वहाँ एक पोल की मदद से उस अक्टोपस की आँख बाहर निकाल देता है जिसकी वज़े से वो वही मारा जाता है उसके बाद अश्ट्रेंज उस लड़की से पूछता है कि वो कौन है और उसने उसे अपने सपने में कैसे देखा वो लड़की उसे बता दिये कि वो उसका सपना नहीं बल्कि अक दूसरा यूनिवर्स था जिसमें उसका ही एक अलग वर्जन उसके साथ एक मौन्स्टर से उसे बचा रहा था वो उसे बताती है कि वो आक्टोपस उसे किड्नाइप करना चाह रहा था क्योंकि कुछ डेमन्स हैं जो उसक पास किसी भी यूनिवर्स में ट्रैवल करने की पावर है पर वो उस पावर को कंट्रोल नहीं कर सकती है जब भी उसे कभी डर लगता है तब वो पावर अपने आप एक्टिवेट होने लगती है और मल्टिवर्स के पोर्टल खुलने लगते हैं अस्ट्रेंज उससे पूछता और वो यहां इस यूनिवर्स में आ गई अस्ट्रेंज कहता है कि यह रियल नहीं हो सकता क्योंकि यह सिर्फ उसका एक सपना था वो लड़की उसे पुरूफ के तोर पे दूसरे यूनिवर्स के अस्ट्रेंज की लास को दिखाती है जो उसके साथ यहां आ गई थी यह हम उन्हें अमेरिका 24 बताती है वांग उसे उनके साथ कमरताज चलने को कहता है क्योंकि वहां वो सेफ रहेगी वो अस्ट्रेंज की लास को वहीं दफना देते हैं आगे हम वांडा को देखते हैं जो अपने दोनों बच्चों के साथ घर पे इंज्वाई कर रही होती है पर असी दूसरे यूनिवर्स से और कुछ डेमन्स उसके पीछे पड़े हुए हैं जो उसके पावर्स को हासिल करना चाते हैं वो लोग उसे कमरताज लेके आए हैं ताकि वो फिलाल सेफ रह सके अस्ट्रेंज वांडा से कमरताज आकर एक बार उस लड़की से मिल लेने को कहता है वांडा उससे कहती है कि तुम अमेरिका को यहां उसके पास क्यों लेकर नहीं आ जाते वो उसके साथ सेफ भी रहेगी पर अस्ट्रेंज सोच में पड़ जाता है क्योंकि अभी तक उसने वांडा को उस लड़की का नाम नहीं बताया था पर उसे पहले से उसका नाम पता पर तब वांडा उसके सामने से सारा इल्यूजन हटा देती है वांडा अब असकालेट विच बन चुकी थी अस्ट्रेंज देखता है उसने डार्क होल्ड बुक को खोल लिया था जिसकी वज़ा से उसकी सक्तियां उसी पहावी हो गई थी वांडा उससे कहती है कि इस बुक से बनाया था और अगर वो ऐसा करती है तो ये नेचर के लौग का उलंगन होगा और अगर उसने चैविच से उसका पावर छीन लिया तो वो जिन्दा नहीं रह पाएगी वांडा उससे कहती है कि तुम्हें नहीं लगता तुमारे मुझ से ये नेचर के लौग के उलंगन वाली बात सही नहीं लगती क्योंकि उसने भी तो वही किया था था इन उसको टाइम स्टोन देकर तुम नहीं हमको तोड़कर हीरो बन जाते हो और अगर वो ऐसा करे तो वो उसके लिए दुस्मन बन जाती है वो कहती है कि आज सूरज डूबने के पहले वो लोग चाविच को सांती से उसके हवाले कर दे और उसके बाद वो उसे कभी नहीं दिखेगी अस्ट्रेंज कहता है कि क्या होगा अगर वो ऐसा नहीं करते वो कहती है कि फिर उसे लेने वांडा नहीं बलकि असकालेट वीच आएगी अस्ट्रेंज कमर ताज जाकर वांग को सारी बात बतात अश्ट्रेंज सबसे कहता है कि अगर स्कालेट विच को चैविस की पावर मिल गई तो वो पूरे मल्टिवर्स को गुलाम बना देगी वोंग अपने सारे आदमियों को उसे रोकने के लिए तयार होने को कहता है सारे लोग कमरताज की फाज़त के लिए अपने अपनी पोजीसन ले लेते हैं और तभी कुछ दिरबात पूरे कमरताज के आसपास काला धुआ उठने लगता है और वंड़ा उनके सामने आती है अस्ट्रेंज जाकर उससे बात करता है और उसे ये सब रोकने को कहता है पर वो नहीं मानती है और अस्ट्रेंज को अपने रास्ते से हट जाने को कहती है क्योंकि वो अपने बच्चों के पास जाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकती है वो स्टेंच पे हमला करती है पर उसके आगे कमरताज के लोगों ने एक मजबूत सिल्ड बना दिया था जिस पे वांड़ा का कोई पावर काम नहीं करता है वो कमरताज पे भी हमला करती है पर हर जगा उन लोगों ने सिल्ड बनाई हुई थी वांड़ा अपनी दूसरी चाल चलती है वो वहाँ एक आदमी के दिमाग में जाती है और उसे वहां से भागने को कहती है जिसकी वज़ा से उनका सिल्ड तूट जाता है और उसके बात वांड़ा वहां पे हमला करती है कुछ देर तक वो सब वांड़ा के वार को जھیलते हैं प जहां उसके पावर्स भी काम नहीं कर रहे थे पर वो अपने रिफलेक्शन के थूरू उन तक पहुँचने की कोसिस करने लगती है अस्ट्रेंज और वंग जल्दी से वहां के सारे रिफलेक्शन वाली चीज़ों को ढखने लगते हैं पर किसी तरह वांड़ा उन तक पहु और अस्ट्रेंज वांड़ा पे हमला कर देता है पर उसके पावर वांड़ा के सामने कुछ भी नहीं थे वो अस्ट्रेंज को दूर फेक देती है वोंग को भी वो मार कर वहीं बेहोस कर देती है और चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को उससे निकानने लगती है चैविस क कहता है कि उन्हें यहां से वापस उनके युदूर्स में जाना होगा पर चैविस कहती है कि वो पोर्टल खोल नहीं सकती क्योंकि उसके पावर पे उसका कंट्रोल नहीं है अश्ट्रेंज उस से कहता है कि उसका दूसरा वर pelos इस यूनिवर्स में जलूर होगा वो सायद उसकी मदद कर सके पर जैविस कहते है कि यहाँ उसका कोई दूसरा वर्जन नहीं है क्योंकि वो खुद उसी यूनिवर्स की है वो कहते है कि वो अस्ट्रेंज के दूसरे वर्जन को ढून कर Book of Vasante का पता लगा सकते हैं और सायद उसकी मदद से वो वंड़ा को रोख पाए, वो दोनों अस्ट्रेंज के दूसरे वर्जन को ढूनने निकल जाते हैं, वहाँ रास्ते में उन्हें एक मसीन दिखाई देती है, जो लोगों की पुरानी यादों को वापस दिखाती थी, अस्ट्रेंज उसमें देखता है जब वो क्रिष्टिन के साथ डेट पे गया था, उस दिन क्रिष्टिन ने उसे एक घड़ी गिफ्ट किया था, ये देखकर वो थोड़ा इमोशनल हो जाता है, चैविस भी अपने यादों को देखती है, जिसमें उसके साथ उसकी दोनों मॉम्स होती है, पर उसकी डर की वज़े से वहाँ कई सारे मल्टी वर्सेस पोर्टल खुल जाते हैं, जिससे उसकी मॉम्स किसी और यूनिवर्स में चली जाती है, और वो किसी और में, अस्ट्रेंज उससे कहता है कि एक दिन वो जरूर अपनी मॉम्स से मिल पाएगी, वो दोनों बात करते हुए अस्ट्रेंज के घर के पास पहुँच जाते हैं, उन्हें वहाँ डॉक्टर अस्ट्रेंज के स्टैचू दिखाई देती है, जिस पे लिखा होता है कि वो थैनुस से लड़ते हुए मारा गया, तभी वहाँ उन्हें कालमोडो दिखाई देता है, जिसने अस्ट्रेंज को पहली बार कमरताज पहुँचाय था, वो अस्ट्रेंज को अपने शाथ अंदर लेकर जाता है, अस्ट्रेंज उसे चैविस और अपने बारे में सब कुछ बताता है, वो उसे बताता है कि वांडर ने डार्क होल्ड की पावर को हासिल कर लिया है, इसलिए उसे रोकने के लिए उन्हें उसकी मदद चाहिए, कालमोडो उन्हें बताता है कि उनके उन्यूवर्स में भी डार्क होल्ड है जिसकी पावर से कोई भी इंसान अपने कॉंसेस को किसी और उन्यूवर्स के अपने दूसरे वर्जन में प्रजेक्ट कर सकता है और उसकी body को possess करके अपनी तरीके से इस्तिमाल कर सकता है यह possession permanent नहीं होता है पर इससे वो उस reality में काफी damage कर सकते हैं और अभी तक जो भी creature चैविश का पीछा कर रहा था वो हो सकता है कोई और नहीं बलके scarlet वीची हो और इस possession को वो dream walking कहते है अस्ट्रेंज उससे book of vesanti के बारे में पूचता है पर उसे चक्कर आने लगता है कालमोडो ने उसके drinks में कुछ मिलाया था वो दोनों वहीं बेहोस हो जाते हैं इधर अस्कालेट वीच अपने आपको उस universe के खुद की version में project करने की कोसिस कर रही थी जहां चैविस और डॉक्टर अस्ट्रेंज थे उसने वांग को अपने पास बांध करके रखा हुआ था तब ही वांग के पास उसका एक आदमी आता है और अपने चाको से डार्क होल्ड की book को लेकर दिश्ट्रॉय कर देता है जिसमें वो खुद भी मारा जाता है वांडा का दूसरे universe से connection टूर जाता है वो देखती है कि book भी destroy हो चुका है वो गुसे में वांग को माने लगती है और उससे डार्क होल्ड की spell पूछने लगती है क्योंकि वो sorcerer supreme था और उसे इसके बारे में पता था वो कमरताच के लोगों को माने की धमकी देकर उससे वो spell पूछती है वो उससे बता देता है कि डार्क होल्ड सिर्फ एक copy थी जिसमें वो spell लिखे हुए थे पर उसका असली power वेंडा कॉर में है पर वहां तक आज तक कोई पहुँच नहीं पाया है पर वांडा उससे कहती है कि ऐसा करने वाले वो लोग पहले होंगे इधर अस्ट्रेंज की जब आँख खुलती है तो वो अपने आपको एक glass cell में पाता है चैविस भी उसके बगल वाली cell में थी वो देखता है कि वहां क्रिश्टीन है वो उसे बताती है कि वो लोग उसके लैब में research purpose के लिए लाए गये हैं क्योंकि वो किसी और universe से आये हैं इसलिए वो लोग उसकी पूरी जांच करना चाते हैं तब ही वहां काल मोडो आता है और उससे कहता है कि वो लोग उसे Illuminati के सामने पेस करने के लिए ले जा रहे हैं अस्ट्रेंज को समझ नहीं आता है कि Illuminati क्या है वांडा वोंग को लेकर वैंडा कोर पहुँच चुकी थी वहां वो एक टूटे हुए खंडर में पहुँचते हैं वोंग बताता है कि यहीं सबसे पहले एक डेमन ने उस पावर को हासिल किया था और फिर बाद में उसे डार्क होल्ड बुक में लिखा गया वांडा वहां लाइट जलाने लगती है तब ही चार बड़े मॉंस्टर उनकी तरफ बढ़ते हैं पर वो सब वांडा के आगे अपने आपको सरेंडर कर देते हैं ऐसा लगता है वो लोग उसका ही इंतिजार कर रहे थे इधर अस्ट्रेंज को इलिमिनार्टी के सामने पेस किया जाता है वहां हम कैप्टन कार्टर को दीखते हैं कुछ और भी सूपर हीरोज वां थे जैसे कि ब्लैक बोल्ट, मिस मार्बल और फैंटास्टिक फोर के रिड रिचर्ड रिचर्ड अस्ट्रेंज से कहता है कि उसका उनके उन्यूवर्स में आना किसी खत्रे से कम नहीं है क्योंकि उसके पीछे कई मुसिबते भी साथ आ सकती है और उसने नेचर के लॉग को भी तोड़ा है उन लोगों ने इलुमिनार्टी को बनाया ताकि डिफिकल्ट डिसीजन ले सके इसलिए आज वो डिसाइड करेंगे कि उसके साथ उन्हें क्या करना चाहिए इससा ही बता देनी चाहिए वो बताते हैं कि वो सब थैन उसके साथ वार में थे पर अस्ट्रेंज हमेशा अपनी मर्जी से काम करता था उसने डार्क होल्ड की पावर ली और ड्रीम वाकिंग करना सुरू कर दिया पर एक दिन उसने उन सब को बुलाया और कनफेस किया कि वो ड्रीम वाकिंग कर रहा है और ऐसा करते हुए एक बार उससे गड़बड हो गई और उसकी वज़ह से एक यूनिवर्स के सारे लोग मारे गए और उसे डर है कि उसकी वज़ह से वो दुबारा ऐसी गलती कर सकता है उन सबने बुक अफ वेसांटी की मदद से थैनों उसको मारा पर उनके सामने अभी भी दूसरा खत्रा मौजूद था डॉक्टर स्ट्रेंज के रूप में इसलिए उन सबने ब्लैक बॉड की मदद से स्ट्रेंज को खत्म कर दिया इधर वांग वांडा को समझाने की कोसिस कर रहा था कि वो चाकर भी सब कुछ कंट्रोलिंग कर सकती पर वांडा उसे वहां के पहाट से नीचे फेक देती है और अपना पोजेशन सुरू कर देती है वो उस यूनिवर्स की वांडा को पोजेश करके अमेरिका चैविस के पीछे भेजती है इलूमिनाटी के लोग अपने बिल्लिंग में किसी के हमले की आवाज सुनते हैं वो कैमरे में देखते हैं वांडा ने उन पर हमला किया था वो सब उसे रोकने के लिए चले जाते हैं चालसा स्ट्रेंज से कहता है कि अगर वो इस सेल से बाहर आपाता है तो वो बुक अव वसांटी को लेने जाए जो वहां मौझूद है और अमेरिका चैविस को किसी भी हालत में उस असकालेड विच से बचा कर रखे वांडा क्रिस्टीन की लैब की तरफ बढ़ रही थी वो उस रूम में पहुँचने ही वाली होती है कि उसके आगे सारे सूपर हीरो उसे रोकने के लिए आ जाते है रिचर्ट वांडा को रुख जाने को कहता है वो कहता है कि बलेक बोर्ड उसे सिर्फ अपनी आवाज से खत्म कर सकता है पर बलेक बोर्ड का पूरा मुही सील हो चुका था और वो अंदर ही अंदर अपनी आवाज से ही फटकर मर जाता है वो रिचर्ट को भी एक जटके में ही मार डालती है कैप्टन कार्टर और मिस मार्बल उस पे हमला करती है वो दोनों एक साथ उस पे हमला करके उसे रोकने की पूरी कोसिस कर रहे थे कैप्टन अपनी सिल्ड से उस पे हमला करती है पर वो उसकी सिल्ड को पकल कर जोर से उसी की तरफ फेकती है और उसकी वज़ा से वो भी मारी जाती है अब मिस मार्बल सिर्फ अकेले ही बची थी वो अपने पूरी त्याकत के साथ उस पे हमला करती है पर उसकी पावर को भी वांड़ा कुछी देर में खत्म कर देती है और वो दूर जाकर गिरती है वो तुरंत उस पे एक बड़ा सा अस्ट्रैचू गिरा कर उसे भी मार देती है अस्ट्रेंज अपने आपको सेल से बहार निकालने के लिए मोडो को उकसाता है और वो जैसे उसे माने सेल के अंदर आता है अस्ट्रेंज उसे हरा कर वहां से बहार आ जाता है इधर क्रिष्टीन चैवी को से बहार निकालने की कोसिस कर रहे थी क्योंकि वो सेल जाम हो चुगा था वो उस गलास को तोड़ने के भी कोसिस कर रहे थी तब ही एक 5-5 से 24 उस गलास को तोड़ देती है पर तब तक वांड़ढ वहां आ चुकी थी तब ही उसे रोकने वहाँ चाल साता है और उसके दिमाग से असकालेट विच को निकानने की कोसिस करने लगता है पर असकालेट विच उस पे भी हावी हो जाती है और उसकी गर्दन मरोड कर उसे भी मार देती है तब तक अमेरिका और क्रिस्टीन महां से भाग जाते हैं भागते वो उन दोनों को अस्ट्रेंज मिलता है क्रिस्टीन उन्हें लेकर बुक अफ वेसांटी के पास ले जाने लगती है वो लोग एक टरनल के थुरू जा रहे होते हैं और उनके पीछे वांडा आ रही होती है अस्ट्रेंज किसी तरह से वांडा को वहीं टरनल में दबा कर फसा देता है और वो लोग एक गेट के पास पहुँचते हैं जिससे सिर्व डॉक्टर अस्ट्रेंज ही खोल सकता था वो उसे खोलने की कोसिस करता है पर उससे वो खुलती नहीं है क्रिष्टिन उसे अस्ट्रेंज के घड़ी देती है जिसकी मदद से वो उस गेट को खोल लेता है वो जगह स्पेस और यूनिवर्स के बीच के गैप का जंगसन था वहां बुक अफ वेसांटी रखे हुई थी अस्ट्रेंज जाकर उस बुक को अपने हाथ में ले लेता है तब ही चैविस को वांड़ अपनी तरफ खीचती है और वो अपने पावर से बुक अफ वेसांटी को भी डिस्ट्रॉय कर देती है वो चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को निकानने लगती है और फिर से चैविस की डर की वज़े से वहां मल्टी वर्सेस पोर्टल खुल जाते है जिसमें वो अस्ट्रेंज और क्रिस्टिन को फेक देती है और उसके बाद वो एक पोर्टल खुल कर चैविस को असकालेट विच के पास भेज देती है और इसके बाद स्कालेट विज वांडा से अपना position हटा लेती है वांडा को जैसे ही अपना ध्यान आता है वो अपने बच्चों के पास बागती है और इदर स्कालेट विज चाविज को उठा कर बीच में रख देती है क्रिस्टीन और स्टेंज एक ऐसी यूनिवर्स में पहुँच जाते हैं जहां कई सारी यूनिवर्स आपस में कॉलाइड कर रहे थे वो दोनों उस यूनिवर्स के डॉक्टर स्टेंज से मिलने जाते हैं और उसे पूछता है कि क्या तुम करिश्टीन के भीना खुब क्योंकि वह तो नहीं है और तब उसकी तीसरी आंग खुलती है वो कहता है कि वो उसे Dark Hold book यूज करने देगा पर उसके बदले में उसे करिश्टीन उसे देना होगा अस्ट्रेंज उस पे हामला काने लगता है और वो दोनों वहाँ एक दूसरे से लड़ने लगते हैं और डॉक्टर अस्ट्रेंज के एक वार से वहाँ का अस्ट्रेंज खिलकी को तोड़ता हुआ नीचे जाकर रॉड पे गिर जाता है और वहीं मारा जाता है डार्क होल्ड की बुक अस्ट्रेंज को मिल चुकी थी इधर पहार से गिर कर वॉंग भी मरा नहीं था वो एक पत्थर पे अटका हुआ था वो उटकर वापस उपर चड़ने की कोसिस करता है जहां वांडा चाविज की पावर्स को निकालने की कोसिस कर रही थी अस्ट्रेंज डार्क होल्ड की मदद से देखता है कि वांडा अपने मकसद के काफी करीब है और तब अस्ट्रेंज ड्रीम वाकिंग करने का सोचता है वो क्रिष्टीन से कहता है कि वो उसकी बाड़ी की हिफाज़त करे जब डेमन सोल उस पे हमला करेंगे अस्ट्रेंज अपने यूनिवर्स के मरे हुए डॉक्टर अस्ट्रेंज पर अपनी पोजेशन करता है जिसे उसने गार दिया था वो मरा हुए अस्ट्रेंज फिर से बाहर निकल कर खड़ा होने लगता है और उसे वो वेंडर कोर तक पहुचा दीता है पर तभी बहुत साए डेमन सोल उस पर हमला करने लगते हैं वो डेमन्स कह रहे थे कि डेड बोडी को पोजेश करना माफी के काबिल नहीं है और बहुत सारे डेमन्स उस पर हमला करने लगते हैं क्रिष्टिन उसकी बॉड़ी को डेमन से बचाने की कोसिस कर रही होती है वो वहां के सारे डेमन को फायर फ्लेम से खत्म कर देती है और अस्ट्रेंज को जाकर समालती है और कहती है कि वो उन डेमन स्पिरिट को अपने फायदे के लिए इस्तमाल करे अस्ट्रेंज उन सारे डेमन अस्परीट की मदद से उड़ता हुआ असकालेड विच के पास पहुँचता है वहाँ के चारों मौस्टर अस्ट्रेंज पे हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं पर नीचे से वांग एक को खीच कर वहाँ से नीचे गिरा देता है और बाकी तीनों को भी अस्ट्रेंज उस पहाँ से नीचे गिरा देता है वह वांड़ा पे उन डेमन्स को डाल देता है जिसकी वज़े से वांग उसे किसी तरह कंटोल कर लेता है वांग उससे कहता है कि वह ज़्यादा देर तक उसे समान नहीं पाएगा उसे चैविज की पावर को निकाल कर यूस करना होगा उनके पास और कोई रास्ता नहीं है अश्ट्रेंज चैविज की तरफ बढ़ता है चैविज उससे कहती है कि वह अप समझ चुकी है कि उन्हें उसकी पावर क्यों चाहिए और वो अपने अंदर से उसे पावर निकाल लेने को कहती है पर अस्टेंज उसे कहता है कि वो उसका पावर लेने नहीं आया है बल्कि उसे बताने आया है कि वो अपने आप पे भरोसा करे फिर वो अपने पावर को खुद कंट्रूल करने लगेगी और वो मिलकर अस्कालेट विच को हरा पाएंगे अमेरिका अपने पावर को कंट्रोल करने की कोसिस करती है तब तक वांडा भी छूट जाती है और वो अस्ट्रेंज पे हमला करके उसे मानने लगती है तब ही चैविस आकर उसे एक पंच देती है अब वो अपनी पावर को फील कर सकती थी वो लगतार वांडा को मानने लगती है और एक पोर्टल खोल कर उसे खौलते हुए लावे में गिराने वाली होती है पर वो रुख जाती है और कहती है कि वो उसके जैसा नहीं बन सकती और उसके सामने उसके दूसरे वर्जन वाला पोर्टल खोल देती है जहां उसके दोनों बच्चे उसे देखकर डरनने लगते है वहां उनकी मॉम वांडा आती है जिसे वो वहां से दूर फेक देती है और कहती है कि वो उनकी मॉम है वो दोनों बच्चे असकालेड विच पर चीजे फिक कर माने लगते हैं और वो उससे डर कर छोपने लगते हैं वो उनके पास पहुंचकर कहते हैं कि वो उन्हें हर्ट नहीं करना चाती वो किसी को भी हर्ट नहीं कर सकती क्यूंकि वो एक मॉंस्टर नहीं है और वो वहीं बैटकर रोने लगती है उसकी दूसरी वर्जन वॉंडा उसके पास आती है और प्यार से उसके चेहरे पे हाथ फेरती है और तब 24 उस पोर्टल को बंद कर देती है वॉंडा को अब अपनी गलती का हैसास हो चुका था वॉंडा वहाँ के सब कुछ को तोड़कर बर्बाद कर देती है ताकि दोबारा कोई डार्क होल्ड को यूज ना कर पाए अस्ट्रिंज देखता है कि उसके पास की भी डार्क होल्ड की बुक डिस्ट्राई हो गई है Wanda ने हर युनिवर्स के डार्क होल्ड को खत्म कर दिया था Wong और Chavis अस्टेंज को लेने के लिए वहाँ आ जाते हैं आगे हम देखते हैं कि America Chavis भी कमर ताज में सीखने की कोसिस कर रही है और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज दू लाइक और शेर देवीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेश देट बिल आइकन